नमस्कार दोस्तों, मैं सुनी पांडे, स्वागत है आप सबका एक नई वीडियो में। हाल ही में India के सेंट्रल कमांड ने ये घोषणा की है कि दस हज़ार ट्रूप्स जो है बढ़ा के ले जाए जाएंगे अरुणाचल के एरिया में और तिब्बत के एरिया में, जो तिब्बत एक ऑटोनोमस रीजन है China में, उसके एरिया में, क्योंकि लगातार China क्या कर रहा है, अपने ट्रूप्स को बढ़ा रहा है, वहाँ पे बर्फ पिघल गई है, इस वजह से वो लगातार ऐसे अपने ट्रूप्स बढ़ा रहा है। एक नॉर्मल संख्या अगर देखी जाए तो पचास हज़ार से ज़्यादा ट्रूप्स हैं और उसके पीछे बैकअप में बहुत ज़्यादा ट्रूप्स लगा रखे हैं China ने। लेकिन जब India ने यह घोषणा करी कि दस हज़ार ट्रूप्स और India भेजने वाला, दस हज़ार और आर्मी वालों को भेजने वाला है border पर, उसके बाद में China के स्पोक पर्सन ने ये क्लियर किया है कि अगर ऐसा होता है तो India और China के बीच में फिर से टेंशन बढ़ जाएगी। ये क्लियर है China की तरफ से, जबकि China के इससे दोहरे स्टैंडर्ड्स पता चलते हैं। China ने खुद से पचास साठ हज़ार सैनिक तैनात कर रखा है ऑलरेडी, जो कि नहीं करना चाहिए था नियम के अनुसार, लेकिन उसने कर रखा है, पीछे में बैकअप में कर रखा है। छः सौ अट्ठाईस गाँव से ज़्यादा नए मॉडल गांव बसाए हैं उसने border के एरियाज में और उसको मिलिटराइज करने की कोशिश कर रहा है। दिखने में लगता है गांव है, लेकिन वो पूरी तरह से मिलिट्री का काम कर रहा है। इस तरह से बंकर बनाए जा रहे हैं। हालांकि India ने भी मॉडल गांव बनाए हैं उधर पे, लेकिन इस तरह से नहीं बनाए जिस तरह से China ने बनाया। ट्रांसपोर्टेशन बहुत ज़्यादा अच्छा, हालांकि India के साइड से भी बहुत अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया जा रहा है, लेकिन अभी हम काफ़ी पीछे, अगले दस साल में जाके हम रिकवर कर पाएंगे। वैसे India की तरफ से कहा जा रहा है कि हम चार पाँच साल में China को बीट कर देंगे border एरियाज के इंफ्रास्ट्रक्चर में, लेकिन फिलहाल के लिए हम प्रोग्रेस में हैं और वो प्रोग्रेस कर चुका है। ऐसे में क्या है कि India की तरफ से अब सैनिकों को भेजा जा रहा है border एरियाज में, क्योंकि उधर बर्फ़ थोड़ी पिघल के आ रही है, वो पूरा चढ़ के आ गए हैं ऊपर। देखो मैं आपको यहाँ पे सैटेलाइट इमेज भी दिखा सकता हूँ और ये border है, यहाँ पे आप देख सकते हो कहाँ कहाँ पे इन लोगों ने बंकर बना के रखा है, पूरा border सील कर दिया इन लोगों ने, जबकि नियम के अनुसार इनको यहाँ से पीछे चला जाना चाहिए था सर्दी के महीने में, लेकिन ये पूरा border सील करके बैठे हैं, पूरा लॉक कर दिया है। अब जब India अपने सैनिकों को उस साइड में भेज रही है तो ये कह रहे हैं कि नहीं ये तो उल्लंघन है और आने वाले महीनों में और सालों में यहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट हो जाएगी, क्योंकि India लगातार अपने ट्रूप्स यहाँ पे भेज रहा है। इस वजह से अब यहाँ पे डी एस्केलेशन नहीं होगी, बल्कि बहुत ज़्यादा इस तरह से अगर ट्रूप्स भेजे जाएंगे तो हो सकता है कि कॉन्फ्लिक्ट हो जाए। ये China की तरफ से क्लियर कर दिया गया है पहले ही। वैसे India में लोकसभा चुनाव भी आ रहा है, इस वजह से China जानबूझ के ऐसे कुछ करेगा ताकि इमेज इधर उधर हो। देखो कोई भी देश की गवर्नमेंट ये नहीं चाहेगी कि जो सामने वाला देश है जिससे हमारे कॉन्फ्लिक्ट रहे हैं, जिससे हमारे रिश्ते अच्छे नहीं रहे हैं, वहाँ पे कोई स्ट्रॉन्ग गवर्नमेंट रहे। देखो China क्या चाहेगा, China कभी नहीं चाहेगा कि कांग्रेस की गवर्नमेंट आए, ना ही वो चाहेगा बीजेपी की गवर्नमेंट आए। वो जानते हो क्या चाहेगा, वो चाहेगा कि कोई भी गवर्नमेंट आए उसकी सीटें ज़्यादा ना हो लोकसभा में। देखो जिस देश की भी सरकार के पास में प्रॉपर सीटें नहीं होती हैं लोकसभा में, वहाँ पे क्या होता है, गठबंधन से गवर्नमेंट बनती है, वो अपनी सीट बचाने के लिए बहुत ज़्यादा धांधली गर्दी करते हैं और border इशूज़, नेशनल इशूज़ ये सब पीछे रह जाते हैं, उनको अपनी कुर्सी बचानी होती है। स्ट्रॉन्ग गवर्नमेंट क्या होती है, सामने वाले देश को आसानी से टक्कर देती है, उसको कोई टेंशन है नहीं, कोई रूल रेगुलेशन है वो पास कर लेगी, कोई भी अच्छी सपोर्ट करे ना करे क्या ही मैटर करता है। मान लो कि इन द फ्यूचर बीजेपी के चार सौ प्लस सीट आ जाते हैं, या कोई भी रूल रेगुलेशन पास करेंगे, कोई नया नियम लगा देंगे border एरियाज पे, क्या ही कर लेगा China. तो इस वजह से China नहीं चाहता कि India में कोई स्ट्रॉन्ग गवर्नमेंट रहे, वो किसी भी पार्टी की हो। और ओबियसली बीजेपी से तो उनका वैसे भी अच्छा खासा रिश्ता रहा नहीं है, क्योंकि बीजेपी ने उनको फ्री में कोई ज़मीन नहीं दी है, तो इस वजह से वो बीजेपी को तो बिल्कुल नहीं चाहेंगे। हालांकि बहुत ही ज़्यादा सैनिकों को तैनात कर दिया है China की पीपल लिबरेशन आर्मी ने border एरियाज में, और अब India भी काउंटर कर रहा है और इस बात को लेकर पहले ही विवाद हो गया। India ने डिप्लॉय भी नहीं किया प्रॉपर तरीके से। हालांकि ऐसा नहीं कि border खाली छोड़ रखा है India ने, बहुत सारे सैनिक ऑलरेडी हैं, दस हज़ार और भेजना चाह रहे थे। सेंट्रल कमांड ने इस पर बातचीत शुरू करी है, अभी भेजा नहीं है, लेकिन वो पहले से ही कह रहे हैं कि अगर ऐसा कुछ होता है तो कॉन्फ्लिक्ट हो जाएगा।